बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय। श्री महाराज श्री ज्वारदास साहेब आपकी सदा ही जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को करूँ सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन। धनी श्री देवचंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति। श्री मेहराज सुनाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम, पल पल करूँ प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज़ मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। जारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराणे चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री धाम धनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, धाम धनी की अपरंपार कृपा से हम धनी जी के चरणों में बैठ सकते हैं, है ना? तुम बैठाए बैठत मुझमें नहीं ताकत। क्या कहती हैं श्री इंद्रावती जी कि तुम बैठाए बैठत, कि आप बैठाते हो तो आधे घंटे के लिए हम आपके चरणों में बैठ सकते हैं। मुझमें नहीं ताकत। श्री इंद्रावती जी कहती है, मेरे अंदर कोई ताकत नहीं है कि मैं बैठ के वाणी चर्चा सुन सकूँ, है?
बैठी तले कदम के, ये भी तुम कहावत। मैं मूल मिलावे में धनी के चरणों में बैठी हूँ। ये भी आप ही कहलाते हो अंदर से वाला जी, है ना? तो लाडले सुंदर साथ जी, धनी जी की कृपा से हम सब उपस्थित हो जाते हैं। हमारी दिव्या जी क्षेत्रपाल दिल्ली से, ममता जी भगत जयपुर से, और हमारी रेखा रानी जी, अरुणा जी सिंगल भिवानी से, अंबिका जी शर्मा नेपाल से, और हमारी सुषमा जी सेठी श्रीगंगानगर से, और हमारे विजय जी सेठी श्रीगंगानगर से, रेणु पंकज गुप्ता भादरा से, और हमारे श्री राजकृष्ण जी ग्रोवर, संतोष जी ग्रोवर श्रीगंगानगर से, परमिला जी सिडाना दिल्ली से, और रंजना जी अरोड़ा दिल्ली से। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम धाम धनी जी के श्री चरणों में अपनी सुरता को लगाते हुए धनी के चरणों में प्रार्थना करते हैं। माया में मिले हो पिया, माया से पार कर दो, माया में मिले हो पिया, माया से पार कर दो, आत्म के धनी हो तुम, अब मांग मेरी भर दो, आत्म के धनी हो तुम, अब मांग मेरी भर दो, माया में मिले हो पिया, माया से पार कर दो। माया छल वाली है, कृपा अपनी रखना, माया छल वाली है, कृपा अपनी रखना, कहीं पाँव न फिसल जाए, शफकत अपनी भरना। कहीं पाँव न फिसल जाए, शफकत अपनी भरना। वाणी चर्चा सुना करके अब हमको तुम जगा दो। ओ वाणी चर्चा सुना करके अपनी आत्म को जगा लो। माया में मिले हो पिया, माया से पार कर दो। आत्म के धनी हो तुम, अब मांग मेरी भर दो। हो एक जाम पिला करके मदहोश हमें कर दो। ओ वाणी जाम पिला करके मदहोश हमें कर दो। चंद श्वास जो है बाकी बीते तेरे चरणों में। चंद श्वास जो है बाकी बीते तेरे चरणों में। जीना तेरे चरणों में, मरना तेरे चरणों में, जीना तेरे चरणों में, मरना तेरे चरणों में। ओ मुझे और ना कुछ भाए, यही आस पूर्ण कर दो। ओ मुझे और ना कुछ भाए, यही आस पूर्ण कर दो। माया में मिले हो पिया, माया से पार कर दो।
आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम वाणी चर्चा को आगे बढ़ाएँ। आप तणी पण खबर पड़े, घर पर आत्म रुदे चढ़े। महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी, अक्षरातीत धाम के दुल्हा इस चौपाई में फरमा रहे हैं कि भाई, वाणी चर्चा सुनने से क्या होगा? ऊपर वाली चौपाई में कह रहे थे कि ए निद बीजे कोणे ना अपाए। ये वाणी चर्चा रूपी जो खजाना है ना, ये ब्रह्म वाणी है ना, ये दूसरे किसी को दी नहीं जा सकती, सीधी सी बात है, क्योंकि मेहर होए ना बिना अंकुर। अंकुर के बिना कृपा नहीं होती, और चर्चा में सोई आवत जाके धनिये पकड़े हाथ। चर्चा अपनी मर्ज़ी से सुनी नहीं जा सकती, है ना? और ये आधा घंटा जो है ना, ये श्री इंद्रावती जी लॉकडाउन ग्रुप के जो सुंदर साथ है ना, इनको तो रोज कहना चाहिए, पिया तेरी मेहर के बिन यहाँ आया नहीं जाता, बिना तेरे बिना तेरे। हे धनी, आपकी कृपा के बिना हम इस महफिल में भी नहीं आ सकते। आपकी कृपा के बिना हमें पता है कि तीन वर्ष से लगातार ये वाणी चर्चा चल रही है और हम लोग उनकी कृपा के बिना नहीं सुन सकते। उन्होंने कहा, दया भी तिन पर होए सी जिनके असल अंकुर, अवल मध्य आखर सदा हक के हजूर। ये चौपाई मैंने तो नहीं उतारी ना, ये चौपाई किसने उतारी? महामती को उतरी। दया भी तिन पर होई सी, देखिए आप चौपाई को, कि कृपा भी उन पर होगी जिनके असल अंकुर। ये वाणी चर्चा कोई अपनी मर्ज़ी से सुन नहीं सकता। लाडले सुंदर साथ जी, और कहते कृपा भी तिन पर होए सी जिनके असल अंकुर, जिनका असली परम धाम का अंकुर होगा ना, उन्हीं पर कृपा होगी। अव्वल मध्य आखर परम धाम से लेके मध्य ब्रिज और रास में, आखर जागनी ब्रह्मांड में सदा साहेब के हजूर। वो आत्माएँ ब्रिज में भी पिया जी के साथ थी, रास में भी उनके साथ थी और जागनी ब्रह्मांड के अंदर भी वो आत्माएँ आज वाणी चर्चा के रूप में धनी के साथ हैं। क्यों? क्योंकि धनी जी कह रहे हैं कि ए निद बीजो कोणे ना अपाए। ये जो धन है ना, वाणी रूपी धन, वाणी चर्चा रूपी रस, ये धन किसी दूसरे को नहीं दिया जा सकता। ए निद निद मीन्स खजाना, ए मैंने ये ये खजाना, बीजो बीजो मीन्स होता है दूसरा, कोने मैंने कोई नहीं, न अपाए। कहते ये अखंड ज्ञान की निधि और किसी के द्वारा नहीं दी जा सकती, और किसी के द्वारा नहीं दी जा सकती। धनी बिना कोने सामू न जवाए। कहते सतगुरु धनी के अलावा दूसरा कोई भी इसको देने वाला नजर नहीं आता। सतगुरु धनी के बिना ये खजाना कोई भी नहीं दे सकता, श्री इंद्रावती जी कहती हैं। ए निध बीजो कोणे ना अपाए, ये अखंड ज्ञान की निधि और किसी के द्वारा नहीं दी जा सकती। सतगुरु धनी के अलावा कोई भी इसको देने वाला नजर ही नहीं आता। ये धन कौन देंगे सुंदर साथ जी हमें? किसको हमारी फिक्र पड़ी है, किसको चिंता पड़ी है? आप विचार करके देखें, कौन है जिनको हर पल लगता है कि मैं ब्रह्म सृष्टि और दुनिया देऊं सबे जगाए। वो एक धाम के धनी, एक श्री इंद्रावती जी, जो हमारे परमहंस महाराज श्री जवाहरदास जी को दर्शन दे के श्री प्राणनाथ जी बाईजूराज महारानी साहिबा उनके हृदय में विराजमान हो गए थे चोपड़ा मंदिर में। चार बजे सुखपाल उतरा था, चार बजे साक्षात्कार किया परमहंस वाणी विशारद चर्चनी सम्राट महाराज श्री जवाहरदास जी ने, और साक्षात श्री प्राणनाथ जी बाईजूराज महारानी साहिबा उनके हृदय में आ गए। आज उन्हीं के हृदय में बैठ के सतगुरु रूप में हम सुंदर साथ को जगा रही हैं। वही श्री इंद्रावती जी कह रही हैं, मैं पिछले साथ की करूं बड़ी यत्न, मैं पिछले सुंदर साथ के लिए बड़े यत्न, बड़े प्रयत्न करती हूं कि मेरा सुंदर साथ कैसे जग जाए।
और वो ही श्री इंद्रावती जी कह रही हैं, जागो जगाऊं जुगत सो, छोड़ो नींद विकार, पहचान कराऊं पीयू सो, सुफल करूं अवतार। वो श्री इंद्रावती जी कह रही हैं, जागो जगाऊं जुगत सो। ए मेरे लाडले सुंदर साथ जी, आप जाग जाओ, मैं आपको युक्ति के साथ जगा रही हूं। युक्ति क्या है? कभी पाठ रखा के और आपको बुलाती हूं कि परायण रखे हुए हैं, आइए परायण पढ़ लीजिए, है ना। कभी भजन कीर्तन करवा के, है ना, और कभी चर्चा सुना के, है ना, और कभी पाठ करवा के कि दो तारतम की माला तो करो सुबह शाम, छह सौ चौपाई तो वाणी की पढ़ो, चितवनी करो थोड़ी देर बैठ के, है ना। तो श्री इंद्रावती जी कितने उपाय कर रही हैं, क्योंकि परम धाम से श्री राजी महाराज ने कहा था, मैं तुम्हारे वास्ते करूंगा कई उपाय। ये सारे उपाय हैं सुंदर साथ जी, क्योंकि श्री जी कहते हैं वाणी में, जो लो इश्क ना आया तो लो करो उपाय, यो ही इश्क जोश आवसी पल में देसी पट उड़ाए। जब तक आपके अंदर इश्क नहीं आता तब तक आप उपाय करते रहो, प्रेम से सेवा करो, सतगुरु की, धनी की सेवा से रिझा लो सुंदर साथ को, है ना। सतगुरु जी को सेवा से रिझा लो, है ना, वाणी पढ़ के रिझा लो। हमें पता है ना, श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम श्री मंगला जी दरबार के अंदर हमारे श्री प्राणनाथ जी, श्री जी साहेब जी सारे सुंदर साथ से क्या सुनते थे? चौदह वारियां आती थी वाणी गायन करने वाली, है ना। और वो चौदह वाणी गायन वारियां क्या करती थी? चौदह बारियों में आके श्री जी साहिब जी को वाणी सुनाते थे और वाणी सुन सुन के श्री जी साहिब जी रीझ जाते थे और रीझ के प्रसन्न होके फूल माला, कलंगियां, हार मुरलीधर जी के हाथ भेजते थे कि कौन कौन वाणी की चर्चा कर रहे हैं। जो सुंदर साथ वाणी की चर्चा कर रहे हैं ना, चर्चा की अर्चा कर रहे हैं ना, जाइए मुरलीधर जी उन सब के गले में ये फूल माला पहना दीजिए। कभी कभी धामधनी प्रसन्न होके हमें मंदिर में फूल माला पहनाते हैं ना, तो हमें पहचान नहीं होती उस फूल माला की। हम क्या करते हैं, उस फूल माला को उतारते हैं, उतार के साइड पे रख देते हैं या माइक वाले स्टैंड पे टांग देते हैं और वहीं छोड़ के घर चले जाते हैं। अरे भाग्य से नहीं, सौभाग्य से धाम धनी अत्यंत प्रसन्न होते थे ना किसी पे, उसको फूल माला पहनाते थे। ये फूल माला कोई राजनेताओं वाली नहीं होती। ये फूल माला जब पहनाई जाती है ना मंदिर में या किसी पुरी में, श्री गुम्मट जी में श्री जी पहनाते हैं, बंगला जी में पहनाते हैं, सतगुरु मंदिर में पहनाते हैं, महारानी जी के मंदिर में पहनाते हैं, है ना। हमें सिखा रहे हैं, हमें बता रहे हैं सतगुरु महाराज जी कि वो फूल माला साधारण नहीं होती। आपने कोई सेवा करी होगी, आपकी सेवा को देख के प्रसन्न हुए होंगे श्री जी साहिब जी, आपने कुछ गा के सुनाया होगा, आपने कुछ आँसू बहाए होंगे धनी जी के चरणों में, है ना। तो चर्चा की अर्चा करने वाले सुंदर साथ को लालदास जी, केशव दास जी, मुकुंद दास जी, है ना, इन सब को फूलमाला भेजते थे बंगला जी में लेटे लेटे, क्योंकि कबू आँख लगी कबू ना लगी, नैनो नींद ना आवत, उनके नेत्रों में नींद नहीं आती थी, है ना। और लेटे लेटे क्या सुनते थे? अष्ट पहर चौसठ घड़ी श्रीजी साहिब जी ये वाणी सुनते थे। लाडले सुंदर साथ जी, ये धाम के धनी उपाय करते हैं क्या? तब जब वाणी सुनते थे ना, जो सुनाता था उसकी नैया पार लगाने के लिए, जो वाणी का गायन करे, क्योंकि श्री जी को क्या चाहिए, उनको तो ये सारी वाणी उतरी है, पर जो इस वाणी को गाएगा, जो सुनाएगा सुंदर साथ को, तो उसकी नैया पार होगी ना, है ना। श्री जी को तो आनंद आता ही है। हम घर में भी अपने पाठ रखें, पाठ रख के जितने प्रकरण जोर से बोल के पढ़े जाए ना, एक प्रकरण का तो नियम बना ही लें कि मैं गा के ही पढ़ूँगी एक प्रकरण तो। मेरे श्री जी साहिब जी आज भी मेरे घर आँगन के अंदर बैठे हैं, मुझे जगाने के लिए आए हैं। मोहे आए जगावन काज, मोहे आए जगावन काज, हमारे प्राणनाथ महाराज के आत्म जाग उठी, के आत्म जाग उठी। हमें जगाने के लिए आए हैं, है ना। तो लाडले सुंदर साथ जी, ये भी उपाय है। वाणी पढ़ना, वाणी पढ़ के श्री जी को रिझाना, एक प्रकरण गा के पढ़ के धनी को सुनाना, क्योंकि जहाँ वाणी का गायन होता है ना, वहाँ श्री जी साहिब जी रह ही नहीं सकते, वो साक्षात विराजमान होते हैं, है ना। तो हम वाणी पढ़े, क्योंकि जो लो इश्क ना आया तो लो करो उपाय, हम वाणी चर्चा सुने। अगर रात को बाय चांस टाइम नहीं मिला सुनने का, पहली बात तो जो लाइव सुनने का आनंद है ना, वो बाद में सुनने का वो आनंद नहीं है। आप प्रैक्टिकल करके देख लीजिए, उतना फ़र्क लगता है जितना कि रात को रोटी बना के रखें। एक तो ताजी तवे से उतरती रोटी खाना और एक बासी रोटी खाना, है ना? ताजी ताजी तवे से उतरती रोटी का टेस्ट क्या होता है? और जो रोटी रोटी रात भर पड़ी रहती है, सुबह खाती हैं, कितना फ़र्क होता है। लाइव चर्चा के अंदर धनी का हुक्म, धनी का जोश, धनी का इश्क, धनी की कृपा लबालब बरस रही होती है। और इतने सारे सुंदर साथ का हमें ऐसे लगता है हम साक्षात दर्शन कर रहे हैं। हम सारे एक दूसरे को मिल लेते हैं, ऐसा लगता है। हम सब एक दूसरे को प्रणाम जी कर लेते हैं, ऐसा लगता है कि हम सारे इकट्ठे हो गए हैं, है ना? तो जब इकट्ठे हो जाते हैं ना तो उस समय में जो रस आता है, जो आनंद आता है, ये घड़ी अलग होती है। और सतगुरु जी, धनी जी, हमें जगाने के लिए कितने उपाय कर रहे हैं। तुमको इश्क उपजावने, करूँ सो अब उपाय, पूर चलाऊं प्रेम के, जो यही में छाक छकाए। तुमको इश्क उपजावने। श्री जी कहते हैं, आपके अंदर इश्क आ जाए, करूँ सो अब उपाय, मैं तो उपाय ही किए जा रहा हूँ। चार सौ वर्ष से हमारे श्री जी साहेब जी, हमारे सतगुरु जी उपाय कर रहे हैं हमें जगाने के लिए, है ना? इसीलिए कह रहे हैं कि ए निध बीजो कोणे ना अपाए, है ना? धनी बिना कोणे सामू ना जवाए। ये अखंड ज्ञान की निधि किसी और के द्वारा दी नहीं जा सकती। सतगुरु धनी के अलावा कोई भी इसको देने वाला नज़र ही नहीं आता। धनी बिना कोणे सामू ना जोवाए जोवाए मैंने नज़र नहीं आता, दिखता ही नहीं। एने अजवालू थे सु थाए तो कहते हैं इस अखंड ज्ञान के प्रकाश से क्या होता है? आप पोहरमा धनी और खाए इस माया के अंदर बैठे बैठे, इस संसार के अंदर बैठे बैठे धनी की पहचान हो जाती है है ना? आप तनी पण खबर पड़े, अपनी पर, अपनी खबर लग जाती है कि मैं परम धाम की आत्मा हूँ, अपनी आत्म की पहचान हो जाती है।
इस अखंड वाणी की चर्चा से अपनी आत्मा की पहचान होती है और घर पर आत्म हृदय चढ़े और अपना परम धाम दिखाई देने लगता है, अपनी पर आत्म दिखाई देने लगती है। ए अजवालू जारे थयूं, इस वाणी का प्रकाश जब हृदय के अंदर हो गया, त्यारे वली पाछू सु रही हूँ। तो कहते उसके लिए अब शेष जानना क्या रह गया। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, समय हो गया, पता भी नहीं लगा। धामधनी की इतनी कृपा है कि ये वाणी इतनी रस से भरी है, इतनी रस से भरी है कि समय कब हो जाता है पता ही नहीं लगता, है ना। लाडले सुंदर साथ जी, आज हमारे फाजिलका निवासी हमारी रानी बहन जी और हमारे श्री कृष्ण लाल जी सचदेवा, राहुल जी, अंकिता जी सचदेवा और अंगना जी, इन्होंने ये मेरे लिए शोल भेजी है और कहा कि ये शोल पहन के ही आज की वाणी चर्चा करना। तो रानी बहन जी, श्री कृष्ण लाल भाई साहब, राहुल, अंकिता, अंगना, आपका ये लाड, आपका ये प्यार जो आपने आके मुझे दिया, परमहंस महाराज श्री जवाहरदास जी को कंबल उड़ा के गए, मुझे ये शाल उड़ा के गए और बोल के गए, माते आज इसी में चर्चा करना गुरु माँ। तो मैंने कहा ठीक है, मैं तो ऐसे ही बैठ जाऊंगी। तो ये सुंदर साथ के जो दिल में बैठ के जो लाड कर रहे हैं ना, जो प्यार कर रहे हैं ना, हमें लाड प्यार देने वाले एक ही हैं, जिनके हृदय में धनी बैठे हैं ना, वो ही हमसे प्यार कर सकता है। जिनके हृदय के अंदर साक्षात धाम धनी विराजमान है, वो आत्माएं ही अपने सतगुरु पर, अपने धनी पर कुर्बान होती हैं। तो धाम धनी की अपरंपार कृपा बरस रही है और सदा सर्वदा बरसती रहे। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम चौपाई दोहराएं। आप तणी पण खबर पड़े, घर पर आत्म हृदय चढ़े। ए અજવાળું જ્યારે થયું ત્યારે વલી પાછું શું રહ્યું, ત્યારે વલી પાછું શું રહ્યું। अजवालू मीन्स क्या होता है आप बताना सुंदर साथ जी, सब जने कमेंट करके बताना कि अजवालू किसको कहते हैं। अभी कहा ना ए અજવાળું જ્યારે થયું है ना, तो आप बताना अजवालू। प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। लाडले सुंदर साथ जी, कल फिर मिलते हैं राइट साढ़े आठ बजे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, प्रणाम जी।